दोस्तों, आज हम बनाएँगे चने की दाल से एक नया नाश्ता। तो ये नाश्ते के लिए हम चने की दाल को पहले रात में भिगो देंगे या तो दिन में सात आठ घंटे के लिए भिगो देंगे और फिर धुल कर साफ़ कर लेंगे और भीगी हुई दाल में डालेंगे सात आठ कली लहसुन की। यदि लहसुन आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन लहसुन से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और इसको ग्राइंड कर लेंगे। बहुत बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा रखेंगे दाल को तो ज़्यादा बढ़िया लगेगी। तो इसलिए थोड़ी मोटी मोटी इसको ग्राइंड कर लिया है हमने और इस दाल को हम निकाल लेंगे एक बाउल में। दाल में पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, यदि पानी डालेंगे तो दाल थोड़ी पतली हो जाएगी, जिससे कि बाद में दिक्कत होगी। तो थोड़े से मसाले इसमें मिला लेंगे, थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें जीरा पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें। तो इतने मसालों को हम ऐड कर लेंगे और चाहें तो आप इसमें कोई दूसरे तरह के मसाले हों वो भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह के मसाले ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो एक सॉफ्ट डो आटे का लगाना है। तो आटे का डो मैंने यहाँ पे देखिए लगा के रखा था और बहुत बढ़िया डो लगा हुआ है सॉफ्ट आटे का। ना बहुत ज़्यादा गीला आटा हो और ना बहुत ज़्यादा सूखा, एक सॉफ्ट डो लगेगा तो बनाने में पूड़ियाँ आसान रहेगी। तो इसकी बना लेंगे हम सबसे पहले छोटी छोटी सी पूड़ियाँ और आप चाहें तो एक बड़ी लोई लेकर और एक बड़ी सी रोटी बेल कर तब भी बना सकते हैं। देखिए ये ना मोटी है ना पतली, इस तरह की पूड़ियाँ बनानी है सारी। तो चाहे तो आप बड़ी सी रोटी बनाकर उसके किसी कटर से या कटोरी से आप काट कर एक साइज़ की पूड़ियाँ बना सकते हैं और चाहें तो एक एक करके पूड़ियाँ सारी बेल सकते हैं। तो सबसे पहले हम सारी पूड़ियों को बेल के रख लेंगे तो हमें इसको फिल करने में आसानी रहेगी। और ये सबसे आसान तरीका मुझे लगता है कि एक एक पूड़ी आराम से बेल लें और यदि आपकी प्रैक्टिस है तो एक साइज़ की भी बन जाएँगी लगभग पूड़ियाँ। तो सारी पूड़ियाँ बिल गई हैं और गैस पर रख देंगे कढ़ाई में थोड़ा सा पानी गर्म होने को, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और जब तक पानी उबलेगा तब तक हम ये चने की दाल जो मसाला मिला के हमने रखी थी उसको पूड़ियों में भर देंगे और इसको इस तरह से पलट कर चारों तरफ से दबा देंगे। तो आप चाहें तो इसको किसी और आकार में भी डाल सकते हैं, मतलब आपको कोई और शेप देना पसंद हो तो आप इसमें भर कर और इसको दूसरा शेप भी दे सकते हैं। लेकिन ये शेप सबसे सरल तरीका है और सभी को, बड़ों को और बच्चों को सबको आ जाएगा आराम से बनाना। तो इस तरह के से हम दाल को भर लेंगे। और हाँ, चने की दाल यदि आपके पास कभी कम हो तो उसमें आप अरहर की दाल को भी मिक्स कर सकते हैं और या फिर खाली अरहर की दाल से भी ये फरे बना सकते हैं।
तो देखिए हमने फरे भर कर सारे रख लिए हैं और पानी भी बॉयल होने लगा है। तो देखिए पानी में बॉयल आ गया है और इसी पानी में, उबलते पानी में हम अपने बने हुए फरों को एक एक कर कर डाल देंगे। गैस की फ्लेम को तेज़ ही रखेंगे जिससे पानी बराबर जल्दी जल्दी उबलता रहे और यदि धीमी कर देंगे तो टाइम लगेगा उबलने में। तो देखिए हमने फरे सारे डाल दिए हैं, गैस की फ्लेम को तेज़ कर दिया है और पानी में बॉयल भी आ रहा है। तो हल्का सा बॉयल हो जाए तो इधर उधर हल्का सा हिला दीजिए जिससे हर फरे के नीचे पानी पहुँच जाए और पाँच मिनट के लिए इसको हम ढक कर पकाएंगे। देखिए बॉयल भी अच्छे से आ रहा है और फिर से खोल के देखा है और एक बार इसको और पलट देंगे जिससे ये ऊपर से नीचे हो जाए, मतलब नीचे वाले जो है वो ऊपर आ जाएं और ऊपर वाले नीचे चले जाएं। तो पलटने से सारे फरे एक तरीके से बराबर से पकेंगे। तो इनको हमने पलट दिया है और बस दो तीन मिनट में ये दोबारा से पक जाएंगे। तो इनको हम फिर से एक बार ढक देंगे और दो तीन मिनट में ही ये आराम से पक जाएंगे। तो फिर से खोल के देखते हैं और चेक कर लें कि हमारे फरे पके हैं या नहीं। तो एक कोई पिंच वाली चीज़ डालेंगे। ये देखिए फॉक हमने डाला है इसमें और इसमें ज़रा सी भी दाल नहीं लग रही है। इसका मतलब है कि फरे हमारे पक गए हैं और गैस की फ्लेम को हमने कर दिया है बंद और इनको एक प्लेट या थाली में निकाल कर ठंडा कर लेंगे और फिर इनको हम काटेंगे। तो देखिए सारे फरे निकल आए हैं और आप चाहें तो उसी कढ़ाई को साफ़ कर लें या फिर दूसरे पैन को साफ़ कर लें जिससे कि वो दोबारा काम में आ सके। तो पहले हम फरों को काट लेंगे अच्छे से और इन फरों को आप चाहें तो बहुत छोटे टुकड़ों में काटें या फिर इस तरीके से काटें, हम तो इसी तरीके से काटते हैं। और देखिए यहाँ पे एक फरे के दो या तीन टुकड़े कर लेंगे आप, तो खाने में भी आसान रहेगा और सर्व करने में भी। तो कढ़ाई में डालेंगे तेल, तीन चार चम्मच तेल डालकर और थोड़े से मसाले एक बाउल में निकालेंगे। तो ये देखिए धनिया पाउडर है, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। तो कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा जीरा और राई और उस पर से डाल देंगे मसाले, भूनेंगे और जो हमने फरों को काटा है उनको भी इसी में, इस तेल में फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो सादे भी खा सकते हैं और फ्राई करने के बाद खाएंगे तो आपको ये ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो देखिए कितना आसान सा नाश्ता है और मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट में ये तैयार हो जाता है। लगातार ठंडक में आलू के पराठे, आलू की कचौड़ी, मटर की कचौड़ी खा खा के सब लोग बोर हो चुके हैं, तो ये नया नाश्ता है आपके लिए।